हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर का editorial. टाइटल आपको दे रखा है टाइम फॉर action. यहाँ जो फॉर है वो प्रेपोजिशन और प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है वो action है। टाइम फॉर action का मतलब हो गया कार्यवाही का समय हो गया है। किसको लेकर लिखा गया editorial? लिखा गया है C O P twenty eight climate meeting को लेकर जो दुबई में होनी है। तो सी ओ पी ट्वेंटी एट ये नाम हो गया, क्लाइमेट मीटिंग है, जलवायु को लेकर मीटिंग है, कहाँ पर होगी? दुबई में। इसको लेकर editorial हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहाँ सी ओ पी जो है वो इसका फुल फॉर्म यहाँ दे रखा है conference of the parties. C O P की फुल फॉर्म क्या है? कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज। इसको लेकर editorial हम डिस्कस करेंगे। इसका स्क्रीन पीडीएफ और जो भी वर्ड लिस्ट है, जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स यहाँ पे आपको मिलेंगे उनका आ, ये सारा जो चीज़ें हैं, जो पीडीएफ है और वर्ड लिस्ट है वो प्राप्त कर सकते हैं Telegram चैनल से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, या सीधा सर्च करिएगा Ashish Classes, वहाँ पर आपको इसका पीडीएफ और वर्ड लिस्ट प्राप्त हो जाएगी। तो देखिए क्या कहना चाहता है, C O P twenty eight must compel. अब ये जो, ये जो मीटिंग होनी है इसे मस्ट कंपेल, जरूर से जरूर मजबूर करना चाहिए। कंपेल का मतलब लिखेंगे, कंपेल का एक मतलब होता है इम्पेल, एक मतलब होता है फोर्स, एक मतलब होता है कोअर्स, मतलब मजबूर करना, बाध्य करना। तो सी ओ पी ट्वेंटी एट जो है मस्ट आ रहा है, इसका मतलब जरूर से जरूर ऐसा होना चाहिए, ऑब्लिगेशन है, बाध्यता है। तो सी ओ पी ट्वेंटी एट को जरूर से जरूर बाध्य करना चाहिए। किसको? अपने सिग्नेटरीज को, मतलब हस्ताक्षर करता, जो भी देश इसमें हस्ताक्षर करता है, जो जो इसमें शामिल होंगे, तो उनको ये सी ओ पी ट्वेंटी एट के लिए इट्स आ रहा है पजेसिव एडजेक्टिव, पजेसिव एडजेक्टिव के बाद नाउन आ रहा है सिग्नेटरीज। किस लिए बाध्य करना चाहिए अपने हस्ताक्षरकर्ता देशों को? To take definitive action. Definitive जो है इसका मतलब है डिसाइसिव, निर्णायक। क्या मतलब है? डिसाइसिव, या इसे कंक्लूसिव भी कह सकते हो आप, कंक्लूसिव, निर्णायक। action मतलब कार्यवाही। तो सी ओ पी ट्वेंटी एट को जरूर से जरूर अपने जो हस्ताक्षरकर्ता देश हैं उनको मजबूर करना चाहिए, बाध्य करना चाहिए। किसके लिए? कि वो निर्णायक कदम उठाएं, ठीक है। आगे देखिए, द नेक्स्ट फोर्टनाइट। फोर्टनाइट का मतलब होता है पंद्रह दिन का समय या दो सप्ताह का समय, मानिए आप दो सप्ताह का समय। तो अगला जो फोर्टनाइट होगा, अगला जो पखवाड़ा होगा, विल सी वर्ल्ड लीडर्स, वो देखेगा, ये एक्सपीरियंस करेगा इस अगले फोर्टनाइट में क्या होगा। तो ये नेक्स्ट फोर्टनाइट तो हो गया सब्जेक्ट, इसकी वर्ब हो गई विल सी। ये देखेगा दुनिया के लीडर्स को, ठीक है। इंडस्ट्रियलिस्ट मतलब जो भी, आ, उद्योगपति हैं उनको, एक्टिविस्ट को, एक्टिविस्ट मतलब जो किसी कोज को लेकर काम करते हैं वो activist, and indigenous peoples. Indigenous का मतलब होता है नेटिव, स्थानीय, लोकल। और वैसे पीपल ही होना चाहिए, लेकिन पीपल्स इसलिए है क्योंकि हमने स्थानीय कहा है तो एक जाति विशेष की हम बात कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर प्रकार के लोगों की बात कर रहे हैं, इसलिए पीपल्स कहा। तो देशी लोगों को देखेगा, वहां के जो दुबई में अगर मीटिंग होगी तो दुबई के लोगों को देखेगा। कन्वर्ज, कन्वर्ज का मतलब है मीट, असेंबल मिलना या मिलने के लिए एकत्रित होना, ये इकट्ठे होंगे कहाँ पर? 28वां एडिशन, ये सीओपी तो नाम था ही, 28 इसलिए जोड़ा क्योंकि 28वां सत्र है ये, 28वें सत्र के लिए, और 28 सत्र किसका है? सीओपी का। फिर समझिए, नेक्स्ट फोर्टनाइट देखेगा, नेक्स्ट फोर्टनाइट में क्या होगा? तो नेक्स्ट फोर्टनाइट की वर्ब है will see, किसको? वर्ल्ड लीडर्स को, और किसको? इंडस्ट्रियलिस्ट को, और किसको? एक्टिविस्ट को, और स्थानीय लोगों को। क्या करते हुए देखेगा कि कन्वर्ज होंगे। कन्वर्ज होंगे मतलब देखो सी के बाद सीधा बेस फॉर्म आ रही है यहाँ पे, ये वर्ब है, बेस फॉर्म आ सकती है सी के बाद में सीधा सीधा we zero. ये देखेगा कि ये लोग इकट्ठे होंगे किसके लिए? 28वां जो संस्करण है किसका? सीओपी का, उसके लिए। This annual affair, ये हर साल होता है मीटिंग, ये हर साल मीटिंग होती है। तो यह जो एनुअल अफेयर है, ये जो एक वार्षिक जलसा है, ऐसा मान लो, तो this possessive adjective, sorry demonstrative adjective है यहाँ पे, क्योंकि इसके बाद इसका नाउन दे रखा है अफेयर। तो यह जो वार्षिक जलसा है, जो वार्षिक एक घटना है जो हर साल होती है, is an attempt, ये एक प्रयास है। तो ये एनुअल अफेयर की वर्ब हो गई इज, यह एक प्रयास है। Is an attempt किसका? टू इंच अहेड, इंच का मतलब है टू मूव स्लोली, इंच का मतलब क्या है? टू मूव स्लोली, धीरे धीरे आगे बढ़ना, धीरे धीरे आगे बढ़ने को क्या बोलते हैं? इंच करना। अहेड का मतलब आगे। ऑन गेटिंग एटलीस्ट 190 कंट्रीज, और ये प्रयास किस चीज का है? आगे बढ़ने का, किस चीज को लेकर? कि ये कम से कम 190 कंट्रीज को साथ लेकर आएँगे। ऑल मेंबर्स ऑफ यूनाइटेड नेशंस, और ये 190 देश कौन से हैं? ये सारे के सारे सदस्य हैं किसके? यूनाइटेड नेशंस क्लाइमेट फ्रेमवर्क के, जो संयुक्त राष्ट्र जलवायु ढांचा है उसके। टू एक्ट ऑन, किस लिए? कार्यवाही करने के लिए। एक्ट ऑन मतलब कार्यवाही करना। Weaning their economies off fossil fuels, wean off एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है टू वीन ऑफ, ये एक फ्रेजल वर्ब है वीन ऑफ। वीन ऑफ का मतलब है to make someone stop using something, to make someone stop using something, किसी चीज को, किसी चीज का प्रयोग करवाना बंद कर देना, है ना, किसी चीज का प्रयोग करवाना बंद कर देना, ये इसका मतलब है। तो कह रहा है कि ये जो एनुअल अफेयर होना है ये एक प्रयास है आगे बढ़ने का। आगे कैसे बढ़ेंगे, किस मामले में प्रोग्रेस कर रहे हैं, तो आगे बढ़ेंगे ये 190 देशों को कम से कम साथ लेकर आएँगे। 190 देश कौन से हैं? ये सारे के सारे यूएन के जो क्लाइमेट फ्रेमवर्क है उसका ये हिस्सा है। इन देशों को साथ लेके आएँगे किसके लिए कि ये कार्यवाही करें, किस चीज में, कि वो अपनी जो अर्थव्यवस्थाएँ, फिलहाल ये जो अपनी अर्थव्यवस्थाएँ चलाते हैं फॉसिल फ्यूल आधारित है, जीवाश्म ईंधन का प्रयोग करते हैं, लेकिन ये यहाँ पे काम ये करवाएगा, इस मीटिंग में ये काम होगा कि अब इनको शपथ दिलानी है कि ये जीवाश्म ईंधन का प्रयोग ना करें, इनसे ये प्रयोग छुड़वाना है, ये इसका मतलब है। ठीक है, तो एनुअल अफेयर की वर्ब इज़ हो गई, एन डिटर्मिनर है, अटेम्प्ट यहाँ पे नाउन है, टू इंच है वो इन्फिनिटिव है, अहेड है वो एडवर्ब है, ऑन गेटिंग किस चीज़ को लेकर आगे बढ़ेंगे वो दे रखा है इस विषय पर, ऑन प्रेपोजिशन तो आगे आईएनजी लग गया, एट है एटलीस्ट मतलब कम से कम 190 सदस्य, इन सदस्यों के बारे में चर्चा की आगे, इसके बाद में किस लिए इकट्ठा करेंगे वो इन्फिनिटिव दिया टू एक्ट, हालाँकि एक्ट ऑन एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब कार्यवाही करना है, फिर ऑन प्रेपोजिशन है तो फिर आगे फिर से आईएनजी लग गया, देयर इसलिए आ रहा है कि 190 देश हैं, इस कारण से प्लूरल है, प्लूरल तो देयर आएगा, इकोनॉमीज है वो नाउन है, वीन ऑफ है वो फ्रेजल वर्ब है, फॉसिल फ्यूल्स है वो इसका ऑब्जेक्ट हो गया और ये फॉसिल फ्यूल्स नाउन का काम करेगा। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। आगे कह रहा है the current goal is to make good on, अब ये मेक गुड इसका मतलब होता है बी सक्सेसफुल, मेक गुड का मतलब क्या है? बी सक्सेसफुल, मतलब सफल होना। मेक गुड का मतलब क्या है? सफल होना। तो कह रहा है कि द करंट गोल, वर्तमान लक्ष्य क्या है? वर्तमान लक्ष्य है सफल होने का। किस चीज को लेकर? On a collective commitment, collective मतलब सामूहिक, कमिटमेंट मतलब प्रतिबद्धता, वादा, made by countries in Paris in 2015। 2015 में पेरिस में जो मीटिंग हुई थी उसमें सदस्य देशों ने यह प्रतिबद्धता जाहिर की थी, अब उसमें सफल होना ही इसका लक्ष्य है। ठीक है, टू स्ट्राइव, अब यहाँ पे क्या, किस चीज की प्रतिज्ञा ली थी इन्होंने, शपथ किस चीज की ली थी, क्या वादा किया था? स्ट्राइव, स्ट्राइव का मतलब होता है ट्राई हार्ड, मेहनत करना, कोशिश करना, कि हम कोशिश करेंगे क्या, होल्ड, होल्ड मतलब बनाए रखने का, मेंटेन करने का, ग्लोबल टेम्परेचर्स मतलब जो वैश्विक तापमान है, to no higher than 1.5 degree Celsius, मतलब 1.5 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान नहीं जाएगा, above pre industrial levels than 1.5 degree Celsius above, मतलब प्री इंडस्ट्रियल लेवल जो भी था, इंडस्ट्री के पहले का जो भी स्तर था टेम्परेचर का, उससे हम 1.5 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान नहीं जाने देंगे, ये इन्होंने वादा किया था। By the end of the century, और ये कब तक का है? इस शताब्दी के अंत तक, and definitely below 2 degree Celsius, और कहा है कि ये तो निश्चित है ही कि 2 डिग्री सेल्सियस से कम ही रखेंगे, ये इन्होंने कहा था। रिपीट कर रहा हूं, तो वर्तमान जो लक्ष्य है, वर्तमान लक्ष्य इस मीटिंग का यह है कि सफलता हासिल की जाए, किस बात में कि जो सामूहिक प्रतिबद्धता इन्होंने जाहिर की थी उस बात पे, ये सामूहिक प्रतिबद्धता किसके द्वारा की गई थी? देशों के द्वारा, कहां पर? पेरिस में, कब की बात है? 2015 की। क्या कहा था कि हम मेहनत करेंगे, कोशिश करेंगे, स्ट्राइव करेंगे, किस लिए? ग्लोबल टेम्परेचर्स को रखने के लिए। <coughs> कहां तक रखेंगे? 1.5 डिग्री सेल्सियस से कम, मतलब हायर देन, मतलब ये इससे ऊपर नहीं जाने देंगे।
प्री इंडस्ट्रियल लेवल का जो टेम्परेचर था उससे डेढ़ डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर ऊपर नहीं जाने देंगे, और कहा ये तो निश्चित ही है कि हम दो डिग्री सेल्सियस से कम रखेंगे। अब कुछ बातें यहाँ पे काम की है वो बता देता हूँ। एक तो द करंट गोल है, गोल यहाँ पे नाउन है, करंट एडजेक्टिव है, डिटर्मिनर है, इसकी वर्ब दे रखी है क्या, इज। टू मेक दे रखा है, ये इन्फिनिटिव है, वैसे मेक गुड फ्रेज होती है, इसका मतलब सक्सीड होना, सफल होना। किस चीज पर सफलता हासिल करनी है, कलेक्टिव कमिटमेंट, कलेक्टिव यहाँ पे एडजेक्टिव है, कमिटमेंट यहाँ पे नाउन है। मेड, अब ये मेड किसके द्वारा किया गया, ये एडजेक्टिव का काम करेगा, कंट्रीज के द्वारा, बाई प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है countries. In Paris, in preposition है, ये इसका ऑब्जेक्ट है पेरिस। इन 2015, जब पर्टिकुलर किसी ईयर की बात करते हैं तो इन लगता है, तो 2015 की हम बात कर रहे हैं तो इनका प्रयोग है। टू स्ट्राइव फिर से यहाँ पे इन्फिनिटिव हुआ, टू होल्ड ये भी इन्फिनिटिव हुआ। तो कोशिश करने की प्रतिज्ञा की थी, कोशिश किस चीज की, होल्ड करने की। होल्ड करना मतलब थाम के रखना, आगे नहीं बढ़ने देना। किस चीज को, ग्लोबल टेम्परेचर्स को। क्या कहा था कि हम इससे अधिक नहीं जाने देंगे, डेढ़ डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाने देंगे। किससे, इस लेवल से। जब लेवल में ऊपर की बात करते हो तो अबव आता है, लेवल नीचे की बात करते हो तो बिलो आता है, ठीक है। और ये कब तक की है, by the end of the century. By का मतलब है तक, जनरली टिल तक, टिल भी तक का ही मीनिंग देता है, लेकिन फर्क ये है कि समय सीमा खत्म होने से पहले पहले तो आता है बाई, और उस समय सीमा खत्म होने तक की ही बात करोगे तो लगता है टिल, ठीक है। तो ये कुछ चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट आप लीजिए। फिर कह रहे हैं डेस्पाइट कंट्रीज यूनैनिमसली, डेस्पाइट का मतलब के बावजूद होता है। डेस्पाइट के बारे में मैंने बहुत बार बताया है आपको, एक बार फिर बता देता हूं। डेस्पाइट एक प्रेपोजिशन है, अगर इसकी वर्ड कैटेगरी देखोगे डेस्पाइट के साथ में ऑव नहीं लगता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। डेस्पाइट अपने साथ ऑव नहीं लेता है, डेस्पाइट एक प्रेपोजिशन है, ये सब बातें आपको ध्यान रहनी चाहिए। तो despite countries unanimously agreeing, unanimously मतलब होता है एकमत रूप से, सभी सहमत हो तो उसको बोलते हैं यूनैनिमस। अगर किसी चीज में जितने लोग हैं, जितने सदस्य हैं, वो सब के सब अग्री हैं, इसका मतलब वो क्या है, यूनैनिमस है। तो इसके बावजूद कि सारे देश जो हैं वो सर्वसहमत हैं, that humanity will collectively bear a huge price, किस चीज में सहमत है कि मानवता जो है वो सामूहिक रूप से बहुत बड़ी कीमत यहां पे चुकानी पड़ेगी मानवता को, इनको पता है इस बात का। If these limits are breached, यदि ये जो लिमिट्स है, तो डेढ़ डिग्री सेल्सियस, दो डिग्री सेल्सियस जो ये लिमिट बताई है, यदि इनका उल्लंघन किया गया तो ब्रीच का मतलब होता है वायलेट, ब्रीच का मतलब होता है ब्रेक, ठीक है। And nearly all major economies framing grand national plans, और लगभग, नियरली मतलब लगभग, अराउंड, अबाउट, सारे के सारे जो मुख्य अर्थव्यवस्थाएं हैं, मुख्य जो देश हैं, वो बना रहे हैं, फ्रेम कर रहे हैं मतलब बना रहे हैं। ग्रैंड मतलब शानदार, नेशनल प्लान्स का मतलब राष्ट्रीय योजनाएं, टू शो ये दिखाने के लिए कि how they are doing their bit, कि कैसे वो अपना प्रयास कर रहे हैं। यहाँ पे बिट का मतलब मान लो एफर्ट, कि जो उनसे हो पा रहा है वो कितना प्रयास कर रहे हैं। द साइंस सेज, इसके बावजूद भी विज्ञान कहता है, विज्ञान कहता है क्या, That instead of being cut eight percent annually, instead के साथ में ऑफ लगता है, इसका मतलब होता है के बजाय, ऑफ लग गया प्रेपोजिशन तो आगे आएगा आईएनजी, कि इसकी बजाय कि 8% कटौती होनी चाहिए थी वार्षिक रूप से। एमिशंस हैव ग्रोन, जो उत्सर्जन है वो 2021-22 से अगर देखें तो 1.2% बढ़ा है, कम नहीं हुआ है जबकि बढ़ा है, ये कह रही है साइंस। ठीक है, फिर समझिए, इसके बावजूद कि देश सर्वसहमत हैं, यूनैनिमसली अग्रीइंग है मतलब सबके सब सहमत हैं इस बात से कि मानवता को, अभी ह्यूमैनिटी की वर्ब जो है वो विल है, विल के साथ दे रखा है बेयर, बेयर की सेकेंड फॉर्म होती है बोर, बेयर की थर्ड फॉर्म होती है borne, B O R N E, सहन करना, अफोर्ड करना। ठीक है, तो इसके बावजूद कि सभी देश सहमत है कि मानवता को सामूहिक रूप से भुगतना पड़ेगा, कीमत चुकानी पड़ेगी, कब? जब ये लिमिट जो है ब्रीच हो गए, हो जाएंगी तब। ये वैसे कंडीशनल सेंटेंस भी ध्यान से देखें, इफ के साथ में आर के साथ थर्ड फॉर्म है, ये तो पैसिव हो गया, बी के साथ थर्ड फॉर्म, और अगर पैसिव देखा है तो इसका एक्टिव क्या होगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्योंकि फर्स्ट फॉर्म का एक्टिव, अ, पैसिव बनता है इज एम आर के साथ थर्ड फॉर्म। तो ऐसा मानिए इफ के साथ यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म है, दूसरी तरफ क्या है, विल के साथ बेस फॉर्म है, ये फर्स्ट कंडीशन है, ओपन कंडीशन है, याद रखिए। ठीक है, और लगभग सभी अर्थव्यवस्थाएं जो हैं, सभी जो लगभग देश हैं, वो बना रहे हैं शानदार राष्ट्रीय योजनाएं, ये दिखाने के लिए, क्या दिखाने के लिए कि किस प्रकार से वो अपना प्रयास कर रहे हैं। दे आ रहा है उन कंट्रीज के लिए, इसकी वर्ब है are doing, their possessive adjective है, बिट यहाँ पे नाउन है। फिर भी इन सब के बावजूद भी विज्ञान कहता है कि आपको कटौती करनी थी 8% वार्षिक रूप से, इसकी बजाय 2021-22 से अगर देखें तो एमिशन, एमिशन मतलब जो भी डिस्चार्ज है, जो भी बाहर निकल रहा है, जो उत्सर्जन हो रहा है, वो बढ़ा है। हैव ग्रोन, ये इसकी वर्ब हो गई, have helping verb, grown third form आ रही है, 1.2% कब से, 21-22 से। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। At this rate, at this rate the world will warm 2.5, uh, to 3 degree Celsius by the end of the century. आप कह रहे हैं इस दर पे अगर देखें, इस रेट पे अगर आप देखोगे तो पूरी दुनिया जो है वो उसमें वार्म मतलब टेम्परेचर बढ़कर कितना हो जाएगा, 2.5 से 3 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएगा। फिर समझिए, इस रेट पर अगर ये दर देखें कि 8% होना चाहिए था, 1.2% और बढ़ा है, घटा नहीं है। यदि इस दर से देखें तो दुनिया में टेम्परेचर और बढ़ेगा कितना, इस शताब्दी के अंत तक कितना बढ़ जाएगा, 2.5 से 3 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाएगा। There have already been 86 instances. Instance का मतलब होता है एग्जाम्पल्स। तो कह रहा है कि, uh, there have already been 86 instances, 86 यहां पे उदाहरण रहे हैं ऐसे, 86 इंस्टेंसेस रहे हैं। देयर से स्टार्ट है तो इन्वर्जन लग रहा है, इन्वर्जन है तो वर्ब पहले आ रही है, सब्जेक्ट है 86 इंस्टेंसेस, ये आपका सब्जेक्ट बाद में आ रहा है। Just this year of global temperatures breaching the dreaded 1.5 degree Celsius threshold. Threshold का मतलब होता है लिमिट, या फिर इसे कहेंगे लेवल। ड्रेडेड का मतलब क्या होता है? ड्रेडेड का मतलब होता है भयानक, ऑफुल।
या डायर, भयानक, डरावना, जो डर पैदा करे। तो कह रहा है कि ऐसे छियासी उदाहरण रहे हैं इस साल ग्लोबल टेम्परेचर का कि ये जो वैश्विक तापमान है वो ब्रीच कर रहा है, तोड़ रहा है, उल्लंघन कर रहा है। किसका? जो आपने लिखा था 1.5 डिग्री सेल्सियस का थ्रेशोल्ड लिमिट, और ये लिमिट कैसी थी? डरावनी लिमिट है कि भाई इससे ऊपर जाना ही नहीं चाहिए, उसको इसने छियासी बार तोड़ा है, इससे ऊपर टेम्परेचर गया है, ये इसने कहा है। तो प्री इंडस्ट्रियल लेवल से 1.5 डिग्री सेल्सियस ऊपर गया है और कितनी बार? 86 टाइम्स गया है। ठीक है, तो ये था आज के इस editorial में। मुलाकात होगी अब कल एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you very much.